हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल GyanOK में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ gram panchayat में, आपकी gram panchayat में क्या-क्या काम आए हैं, उन सभी योजनाओं की लिस्ट आप घर बैठे चेक कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि आपकी gram panchayat में अब कौन-कौन से काम होने वाले हैं। तो दोस्तों, ये कैसे आपको चेक करना है इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ और आप भी इसी तरीके से चेक कर सकते हैं सभी योजनाओं की लिस्ट। इसके लिए दोस्तों हमें गूगल पे चलना होगा। तो दोस्तों चलिए देखते हैं कैसे हम gram panchayat में क्या-क्या काम आया है उसकी लिस्ट हमें कैसे देखनी है। तो दोस्तों इसके लिए आपने सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन में या लैपटॉप में जो भी आपके पास अवेलेबल है उसमें इस तरह से नरेगा आपने सर्च कर लेना है। नरेगा सर्च करने के बाद ये आप देखें नरेगा हमने सर्च किया है, इसमें इसमें नरेगा सर्च करने के बाद हमारी स्क्रीन पे इस तरह से यहाँ पे इस तरह से gram panchayat का ऑप्शन एक आ जाता है। जैसे कि आप देख रहे हैं gram panchayat का ऑप्शन यहाँ पे आ रखा है। हमने इसको क्लिक कर लेना है और जिससे ये हमारी स्क्रीन पे इस तरह का पेज खुल जाएगा। यहाँ आप देख सकते हैं हमें कुछ ऑप्शंस यहाँ पे मिल जाते हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे डेटा एंट्री और यहाँ पे एक ऑप्शन ये उस डेटा एंट्री के नीचे ही एक रिपोर्ट्स का ऑप्शन हमें मिलता है। तो हमें इस रिपोर्ट्स के जो ऑप्शन पे हमें क्लिक कर लेना है इस तरह से। इस पे क्लिक करने के बाद हमारी स्क्रीन पे इस तरह जो स्टेट्स हैं सभी स्टेट्स की लिस्ट आ जाएगी और हमें यहाँ क्या करना है, अपना जो हमारा स्टेट है या जिस स्टेट की हमें देखनी है उस स्टेट पे जो है क्लिक कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ मैं आपको उत्तराखंड का आ, निकाल के बता रहा हूँ, तो आप इस तरह से यहाँ से अपना स्टेट जो है सिलेक्ट करेंगे। इनमें से जो भी आपका स्टेट होगा, हमने उत्तराखंड यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया है। अब दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ हमारी स्क्रीन पे इस तरह से उत्तराखंड की जो जो स्टेट ये खुला है इसका फाइनेंशियल ईयर और डिस्ट्रिक्ट ब्लॉक और पंचायत हमें ये पूछ रहा है कि आपका जो डिस्ट्रिक्ट है किस डिस्ट्रिक्ट से किस ब्लॉक से आप चेक करना चाहते हैं। तो सबसे पहले फाइनेंशियल ईयर में हम सेलेक्ट करेंगे 2021-22 या फिर जिस साल का आप देखना चाहते हैं। अगर आप 2021 का देखना चाहते हैं कि कौन-कौन से काम आए थे या फिर ऐसा देखना चाहते हैं कि 21-22 में कौन-कौन से काम आने वाले हैं अब, तो यहाँ हमने 2021-22 कर दिया है। डिस्ट्रिक्ट उसके बाद सेलेक्ट कर लेंगे, अपना डिस्ट्रिक्ट आप सेलेक्ट कर लेंगे। इसी तरह से सभी जगह इसी प्रकार का आएगा सभी राज्यों में। यहाँ से हमने उसके बाद अपना जो है ब्लॉक हमने चुन लिया। ब्लॉक चुनने के बाद आप कोई सा भी अपना ब्लॉक चुन सकते हैं। ब्लॉक चुनने के बाद gram panchayat हमने यहाँ चुन लिया। उसके बाद प्रोसीड पे क्लिक करेंगे तो प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद हमारी स्क्रीन पे एक इस तरह का पेज खुल जाएगा। यहाँ देख सकते हैं हमारा स्टेट आ चुका है, डिस्ट्रिक्ट, ब्लॉक और पंचायत। उसके बाद आप क्या करेंगे, आपकी स्क्रीन पे यहाँ बहुत सारे ऑप्शन आ जाते हैं, जैसे कि जॉब कार्ड से रिलेटेड सर्विसेज और वर्क डिमांड से रिलेटेड, मास्टर रोल से रिलेटेड सर्विसेज। तो यहीं पे आपको छठा नंबर का एक मिलता है रजिस्टर्स का एक ऑप्शन। इस पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको वर्क रजिस्टर का एक ऑप्शन मिलता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं वर्क रजिस्टर का ऑप्शन, इस पे आपने क्लिक कर लेना है। जैसे कि मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। तो वर्क रजिस्टर पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पे इस तरह का पेज ये आ जाता है और यहाँ अभी जो वर्तमान में यानी कि अब जो काम जो आने वाला है या जो लास्ट काम हुआ है उसकी लिस्ट यहाँ पे देखने को मिल जाती है। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये इस तरह से जो काम का नाम है, जो कार्य का नाम है, ये यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है और उसकी जो है जो कंप्लीट करने की डेट है वो क्या है, पूरी डिटेल यहाँ पे मिल जाती है। अब दोस्तों इसी तरीके से आप और स्टेट का भी देख सकते हैं। अब दोस्तों इसी तरीके से आप देख सकते हैं ये किसी और गांव का है, ये आप देख सकते हैं। इसमें आप देख सकते हैं कि जो इस काम को पूरा करने की जो लास्ट डेट है, जो कि कंप्लीट करने की जो डेट है, ये आप देख सकते हैं छः दस दो हज़ार इक्कीस यहाँ पे दे रखी है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं जो आपके गांव में जो काम आने वाले हैं उनकी लिस्ट, और इस प्रकार से बड़ी आसानी से आप देख सकते हैं। और इसी तरीके से दोस्तों जो आगे नरेगा से रिलेटेड जो और भी सर्विसेज हैं और भी जो चीज़ें हैं वो कैसे आपको चेक करनी है, मैं इसी तरह से नरेगा से रिलेटेड वीडियोस में आपको बताऊंगा। और अगर आप भी किसी अन्य जानकारी पे वीडियो चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर लिखें, आपकी पूरी सहायता की जाएगी, मैं उस टॉपिक पे भी वीडियो बना दूंगा। और इसी तरह दोस्तों नरेगा से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए, जानकारी पाने के लिए आप हमारे साथ बने रहें। हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं फिर इसी तरह की एक और नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।